Conversion of trigonometric ratios, आपको एस एच एम वेव्स दोनों में बहुत जगह रेशियोज कन्वर्ट करने पड़ेंगे। तो मेरे पास ये इतने सारे रेशियो के एग्जाम्पल मैंने लिखे हैं, कोई भी आप रेशियो बना सकते हो, सबको जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे। बस दो रूल्स को आपको याद रखना है। पहला रूल, जब भी प्लस माइनस नाइन्टी या फिर टू सेवेंटी डिग्री होता है, है ना, तो हम साइन को कॉस में कन्वर्ट कर देते हैं, कॉस को साइन में कन्वर्ट कर देते हैं, टेन को कॉट में कन्वर्ट कर देते हैं। इस तरीके से चीज़ें चेंज हो जाती है। बेसिकली कन्वर्जन हो जाता है नाइन्टी और टू सेवेंटी प्लस माइनस करने पे। अगर हम जीरो प्लस माइनस या वन एटी डिग्री या थ्री सिक्सटी डिग्री उस तरह की चीज़ें हम ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं तो वहाँ पे कन्वर्जन नहीं होता। दूसरी चीज़ हमें क्या ध्यान रखनी है कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी पॉजिटिव होते हैं, सेकंड में सिर्फ साइन होता है, थर्ड में सिर्फ टेन होता है, फोर्थ में सिर्फ कॉस पॉजिटिव होता है। क्वाड्रेंट नापेंगे कैसे? देखो हम यहाँ से एंगल इस तरीके से नापते हैं थीटा। अगर वो यहाँ पर है जीरो से नाइन्टी डिग्री तक तो first quadrant, this is second quadrant, यहाँ से यहाँ तक मान लो एंगल आ गया तो ये सेकंड क्वाड्रेंट में आ गए, यहाँ से यहाँ तक आ गए तो थर्ड क्वाड्रेंट में, यहाँ से यहाँ तक आ गए तो ये फोर्थ क्वाड्रेंट में। अब कहीं भी पहुँचने के तरीके पॉजिटिव या नेगेटिव, हम यहाँ से भी इस तरीके से आ सकते थे, तो वही हम चेक कर लेते हैं। देखो हमारे पास पहला केस है साइन प्लस माइनस क्या किया गया है नाइन्टी डिग्री। जैसे ही हम देखेंगे नाइन्टी डिग्री या टू सेवेंटी डिग्री, आप फटाक से चेंज कर देंगे। साइन को चेंज करोगे तो क्या आने वाला है, यहाँ पर आ जाएगा, फटाक से लिख दो कॉस थीटा। ऑलराइट, अब ये देखना है ये पॉजिटिव होगा या नेगेटिव, कैसे चेक करोगे? यहाँ पर था साइन और 90 माइनस थीटा, पहले 90 तक गए फिर माइनस थीटा कर दिया तो हम यहीं कहीं फर्स्ट क्वाड्रेंट में रह गए। फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑल आर पॉजिटिव, ये साइन था ये भी पॉजिटिव होगा तो यहाँ पे प्लस लगा दो। Next cos of 90 minus theta, plus minus 90 आ गया है तो कॉस को चेंज कर देंगे हम साइन थीटा में, है ना। फर्क नहीं पड़ता है यहाँ अंदर माइनस हो रहा है प्लस हो रहा है क्या हो रहा है, उसके चक्कर में मत पड़ो। हमें देखना है अब ये एंगल, देखो 90 तक गए फिर माइनस थीटा किया हमने, तो हम यहाँ पर कहीं फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑल आर पॉजिटिव, तो again cos will also be positive. Next tan of 90 minus theta, देखो 90 प्लस माइनस किया है तो टेन भी चेंज हो जाएगा कॉट में, ये आने वाला हमारा कॉट थीटा। अगेन हम 90 minus theta, basically first quadrant में है तो ये भी प्लस हो जाएगा। Sine of 90 plus theta, plus minus 90 है, साइन को कर दो cos, cos theta. Alright, 90 plus theta, तो हम सेकंड क्वाड्रेंट में आ गए। सेकंड क्वाड्रेंट में सिर्फ साइन की वैल्यू पॉजिटिव होती है। क्या ये साइन था? यस जी हाँ ये साइन था, तो इसको आप प्लस लगा दो। Next sine of 180 minus theta, sine के साथ प्लस माइनस में 180 हुआ है, कोई चेंज नहीं होने वाला है, साइन का साइन ही रहेगा। ओके देखते हैं कहाँ था 180 माइनस थीटा, यहाँ से 180 तक गए, फिर माइनस थीटा यहाँ गया, हम कहीं यहाँ पर आने वाले हैं। ये सेकंड क्वाड्रेंट है, यहाँ पर साइन पॉजिटिव होता है, अगेन प्लस रहेगा। Next cos of 90 plus theta, plus minus 90 किया है तो कॉस को कर दो साइन, साइन ऑफ थीटा। अब हमें देखना है पॉजिटिव होगा या नेगेटिव। 90 प्लस थीटा, यहाँ से 90 प्लस थीटा, यहाँ पर सिर्फ साइन की वैल्यू पॉजिटिव रहती है। तो आप देखो यहाँ पर ये भी साइन है, यहाँ पर ये कॉस है, किसको लेना है? अरे भाई हम हमेशा क्वेश्चन वाली साइड को कंसिडर कर रहे हैं, कंफ्यूज मत होना। तो कॉस ऑफ 90 प्लस थीटा, यहाँ पर वैल्यू नेगेटिव आने वाली है, माइनस लगा दो यहाँ पर। Next cos of 180 minus theta, plus minus 180 है तो यहाँ पर कॉस का कॉस ही रहने वाला है। 180 माइनस थीटा, हम हैं सेकंड क्वाड्रेंट में, तो आप देखोगे यहाँ पर सिर्फ साइन पॉजिटिव होता है, ये भी वैल्यू आ जाएगी negative. Sine of 180 plus theta, plus minus 180 हुआ है तो ये ऐसे कैसे आने वाला है, sine theta, no conversion, plus या माइनस चेक करना है। 180 प्लस थीटा है, 180 तक गए, फिर प्लस थीटा, यहाँ पर सिर्फ टेन पॉजिटिव होता है, साइन कॉस दोनों नेगेटिव होंगे, माइनस लगा दो। Cos of 270 plus theta, cos में प्लस माइनस 270 किया है तो अगेन चेंज हो जाएगा, ये बन जाएगा हमारे पास साइन थीटा, पॉजिटिव होगा या नेगेटिव। 270 प्लस थीटा, यहाँ से 270 तक है, फिर प्लस थीटा किया हमने, तो बेसिकली हम यहाँ कहीं पर होंगे, यहाँ पर सिर्फ कॉस पॉजिटिव होता है, ओहो ये तो कॉस है, लिख दो plus theta. Tan of 180 plus theta, तो 180 प्लस माइनस किया है, नो चेंज, यहाँ पे सीधे सीधे लिख दूंगा मैं टेन थीटा। अच्छा 180 प्लस थीटा, इस क्वाड्रेंट में सिर्फ टेन की वैल्यू पॉजिटिव होती है तो ये पॉजिटिव रहेगी। Next is cos of 270 minus theta. अब आप जल्दी जल्दी सारे तीन बचे जल्दी जल्दी करो। कॉस प्लस माइनस 270 किया है तो ये सीधे सीधे इसको आप लिख दो sine theta. 270 minus theta, यहाँ से 270 तक है, माइनस थीटा करेंगे यहाँ कहीं पर, यहाँ पर सिर्फ टेन पॉजिटिव होता है, ये तो हमारा था कॉस, ये नेगेटिव हो जाएगा। साइन ऑफ माइनस थीटा, इसको किस तरीके से सॉल्व करोगे तो देखो आप इसको ऐसे लिख सकते हो, this is 360 minus theta, आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, राइट। प्लस माइनस 360 करने से तो वैल्यू वापस रिपीट होने लग जाती है। This is also equal to 360 minus theta, या फिर आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, यहाँ पर अब प्लस माइनस 90 या 270 नहीं किया है, इसलिए साइन का तो देखो साइन ही रहने वाला है। अब यहाँ पर हम आ गए हैं इस क्वाड्रेंट में सिर्फ कॉस की वैल्यू पॉजिटिव होती है, साइन था ये तो नेगेटिव हो जाएगा। लास्ट देख लेते हैं 270 प्लस थीटा का टेन, तो यहाँ से यहाँ पर आए हैं, फिर इधर थीटा गए हैं। 270 प्लस थीटा में यहाँ पे फोर्थ क्वाड्रेंट में सिर्फ कॉस पॉजिटिव होता है, ये टेन था तो हमारे पास नेगेटिव आने वाला है। प्लस माइनस 270 या 90 हुआ है यहाँ पर, तो ये चेंज हो जाएगा, टेन का चेंज होकर क्या हो जाता है कॉट थीटा, तो इसको लिख दो यहाँ पर कॉट थीटा। डिटेल वीडियो भी आपको इसका मिल जाएगा, मैंने बना चुका हूँ ऑलरेडी, लेकिन ये ट्रिक है मोटा मोटी, इससे आप सारे के सारे कन्वर्जन्स कर सकते हो। आगे चलते हैं।